Hello guys, welcome to my channel. खुश रहो, मस्त रहो। आज जो रेसिपी मैं बनाने जा रही हूँ, ये मेरी बहुत ज़्यादा फेवरेट है और ये बहुत झटपट तैयार हो जाती है। खाने में बहुत टेस्टी है। आगरा और दिल्ली वालों ने तो बहुत खाई होगी। ये मोमोज़ और भेल की तरह ज़्यादा पॉपुलर नहीं है तो आज इसको थोड़ा सा पॉपुलर करते हैं और सबको बताते हैं ये चाट बनती कैसे है। तो ये चाट बनाने के लिए सबसे पहले मैं इसके लिए चाट मसाला तैयार करूँगी। चाट मसाला तैयार करने के लिए मैं यहाँ डाल रही हूँ दो चम्मच सेंधा नमक, जो हम व्रत में भी खा सकते हैं। दो चम्मच भुना हुआ जीरे का पाउडर, आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक चम्मच अमचूर पाउडर। अभी हम इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अमचूर में थोड़ी सी गुठलियाँ होती हैं तो वो ध्यान दें, उसको भी तोड़ के अच्छे से मिक्स कर लें। ये व्रत में खाने वाला चाट मसाला हमारा बन के तैयार हो गया है और इस चाट बनाने के लिए हमें चाहिए हरी चटनी और इमली की चटनी। हरी चटनी में ज़्यादा कुछ नहीं डाला है मैंने, धनिया, हरी मिर्च, नमक और नींबू, बस इतने से हरी चटनी तैयार की है। फिर यहाँ पे मैं लूँगी बॉइल्ड आलू। जितनी भी आपको चाट बनानी है उतने बॉइल्ड आलू लें, उसको कट कर दे पीसेस में। यहाँ पे है बॉइल्ड shakarkand. अब क्या करना है हमें, आलू को हमें फ्राई करना है, अच्छा क्रिस्पी बनाना है। तो यहाँ तेल गरम होने रख दिया है मैंने। तेल गरम होते ही हम उसमें आलू डाल देंगे और अच्छे से क्रिस्प कर लेंगे। सारे आलू डाल दिए हैं मैंने। जैसे ही एक साइड से थोड़े से गोल्डन ब्राउन हो जाएँगे तो हम इसको पलट देंगे। देखिए, एक साइड से ये फ्राई हो गए हैं तो मैंने इनको पलट दिया है। अब हमें दूसरी तरफ से भी फ्राई करना है तो दूसरी तरफ से भी ऐसा अच्छा कलर आ जाए तब तक हम इसे फ्राई करेंगे। दिल्ली और आगरा में ये बहुत कॉमन और बहुत पॉपुलर चाट है। पुणे में ये बहुत कम मिलती है, मिलती भी है तो ये दिल्ली जैसा टेस्ट नहीं देती है। लेकिन ये जो मैं बनाने जा रही हूँ इसमें मैंने थोड़े बहुत चेंजेस किए हैं जो बहुत टेस्टी बना देगा इस चाट को। अब ये देखिए, हमारे जो ये आलू थे अच्छे से फ्राई हो गए हैं, क्रिस्पी हो गए हैं, तो हम इसको निकाल देंगे। देखिए आवाज़ आ रही है आलूओं में से, भी मैं आपको आवाज़ सुनाती हूँ। एकदम क्रिस्पी हो गए हैं, इसके लिए ऐसी आवाज़ आ रही है। तो हमको भी ऐसा ही क्रिस्पी करना है। ऐसे ही अब मैं स्वीट पोटैटो को भी तल लूँगी, यानी shakarkand को भी तल लूँगी।
एक एक करके सारे shakarkand मैं इसमें डाल देती हूँ। सेम वही प्रोसेस है जैसे हमने आलू को तला था, वैसे ही shakarkand को तलना है। पहले एक साइड से कलर आएगा तो हम पलट देंगे और दूसरी साइड से भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे। देखिए एक साइड से सिक गए हैं, तब मैं दूसरी साइड से भी अच्छे से तल देती हूँ। हमारे shakarkand भी अच्छे से फ्राई हो गए हैं, अब इसको निकाल देते हैं। आलू और स्वीट पोटैटो दोनों ही अच्छे से फ्राई हो गए हैं। अब हम इसकी चाट बनाते हैं। पहले मैं आलू की चाट बना रही हूँ। इसके लिए फ्राइड आलू जो मैंने फ्राई किए हैं वो डालूँगी मिक्सिंग बाउल में। उसमें मैं डालूँगी थोड़ी सी हरी चटनी, थोड़ी सी इमली की चटनी और ये जो चाट मसाला हमने बनाया था वो मिक्स कर देंगे। ये जो ठेले वाले भैया आगरा में आलू की चाट देते हैं वो इमली की चटनी नहीं डालते हैं, वो नींबू डालते हैं। तो आप वैसा भी कर सकते हैं, इमली की चटनी अगर आपको नहीं डालनी है तो आप नींबू भी डाल सकते हैं। और मैं सर्व कर रही हूँ जैसे ठेले वाले भैया करते हैं ना, वैसे ही दोने में। तो ये दोने में मैंने सारे आलू डाल दिए हैं। ऊपर से थोड़ी और हरी चटनी डालूँगी, थोड़ी सी इमली की चटनी डालूँगी, थोड़ा सा चाट मसाला जो बनाया था वो डालूँगी, हरा धनिया और ये कुछ अदरक के जूलियंस हैं मेरे पास वो डाल रही हूँ ऊपर से, थोड़े से अनार के दाने। ये हमारी झटपट मज़ेदार आलू की चाट बनकर तैयार हो गई है। आलू की चाट सर्व करते टाइम ध्यान दें कि गरम गरम ही सर्व करना है, इसको ठंडा नहीं सर्व करना है। जैसे मोमोज हम एकदम गरम गरम खाते हैं ना, वैसे ही ये चाट एकदम गरम गरम खानी है। अब ऐसे ही मैं अपने स्वीट पोटैटो की चाट तैयार कर देती हूँ। स्वीट पोटैटो ले रही हूँ एक बाउल में, उसमें डालूँगी थोड़ी सी हरी चटनी, थोड़ी सी मीठी चटनी, हमारा चाट मसाला, इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसको निकाल लेंगे एक दोने में। सेम वही करेंगे, ऊपर से डालेंगे थोड़ी सा हरा हरी चटनी, थोड़ी सी इमली की चटनी, थोड़ा सा चाट मसाला, हरा धनिया, अदरक के जूलियंस और अनारदाने। यह हमारी sweetpotatochaat भी बनके तैयार हो गई।
इसके ऊपर मैं डाल रही हूँ एक टूथपिक, क्योंकि ठेले वाले भैया भी डाल के देते हैं टूथपिक एक। और बहुत सारे लोग बोलते हैं हम हम फ्राइड नहीं खाते तो हम क्या करेंगे, जो बॉइल्ड आलू हैं उसकी एक चाट बनाएँगे। बॉइल्ड आलू लिए, बॉइल्ड स्वीट पोटैटो लिए, उसमें डाली हरी चटनी, इमली की चटनी, चाट मसाला और सब अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जो लोग फ्राइड नहीं खाते हैं वो ऐसे भी इसकी चाट इजीली बना के खा सकते हैं। एकदम झटपट तैयार हो जाती है, खाने में बहुत मज़ेदार। इसको भी मैं निकाल देती हूँ एक दोने में। मैंने हरी चटनी में बहुत अच्छे से हरी मिर्च डाली थी, आप भी हरी मिर्च ज़्यादा डालें तो ये चटपटी बहुत अच्छी बन के तैयार होएगी। ऊपर से डाल रही हूँ अदरक, हरा धनिया और अनारदाने। ये हमारी बिना फ्राई की हुई आलू और स्वीट पोटैटो की चाट बनकर तैयार हो गई। है ना मज़ेदार चटपटी रेसिपी। अगर आपने ये चाट पहले खाई है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपने ये चाट कहाँ खाई है और कैसी लगती है आपको। और अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। हमेशा खुश रहिए, मस्त रहिए। Thank you for watching.